बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. जो मेरा पहले चैनल चल रहा है उस पर टोटली कंटेंट नेक्स्ट मेरी कोशिश है कि प्रोग्रामिंग से रिलेटेड ही मैं अपलोड करूं, और जो जनरल वीडियोस होती हैं लाइक यूट्यूब से रिलेटेड हो गया, एआई से रिलेटेड या अर्निंग से रिलेटेड, उसके लिए एक अलग से Fiaz Waheed अर्नोलॉजी के नाम से मैंने एक चैनल क्रिएट किया है। आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा और आई का जो आइकन है वहाँ पे भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। और आपकी हंड्रेड परसेंट सपोर्ट की ज़रूरत है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना आपने नहीं भूलना।
Audio Jungle. Audio Jungle.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. आज की वीडियो में आ, इसी टॉपिक को जो कि हमने लास्ट टाइम component को डिस्कस किया, अगर इस पेज को मैं स्क्रॉल करूं और यहाँ पे हम लास्ट पे अगर जाते हैं तो हमारे पास यहाँ पे कुछ चैलेंजेस यहाँ पे दिए गए हैं हमारी प्रैक्टिस के लिए, और ये बहुत ही ज़्यादा कह लें कि इम्पोर्टेंट है या बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है आपके लिए। आपने ये वाला टॉपिक पढ़ा, ये टॉपिक आपको कितना समझ में आया या आपने कितना इसको प्रैक्टिस किया है, वो आप इन चैलेंजेस से एनालाइज कर सकते हैं कि आप कहाँ पे हैं। बहरहाल वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। मेरा माइंड था कि next topic importing and exporting components को मैं डिस्कस करूंगा, बट मेरे माइंड में आया कि ये जो एक यहाँ पे इन्होंने कुछ एक सेक्शन दिया हुआ है, component ही बनाया हुआ, आप इस तरीके से कह लें, यहाँ पे कुछ आपको चैलेंजेस दिए जाते हैं उसी टॉपिक से रिलेटेड जो कि आपने अभी पढ़ा है। लाइक हमने देखा कि हम किस तरीके से component को क्रिएट करते हैं, तो उसी से रिलेटेड हमारे पास यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इनको हमने सॉल्व करना है। आइए आज की वीडियो में इस चीज़ को डिस्कस करते हैं। और मेरा माइंड ये है कि हर टॉपिक के लास्ट पे जो चैलेंजेस वगैरह होंगे उनको हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे वैसे तो सोल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है जी, हमने सोल्यूशन को नहीं देखना, हम खुद से कोशिश करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि हमें टॉपिक के बारे में कितना आइडिया है। One o four export the component, heading है जी export the component. This sandbox doesn't work because the root component is not exported. वो कह रहा जी ये आपके सामने एरर है, आपने यहाँ पे एरर को रिमूव करना है। वैसे तो उसने बता दिया है कि एरर इस वजह से है कि आपने यहाँ पे component को एक्सपोर्ट नहीं किया। यहाँ पे एरर को पढ़ें, element type is invalid, accepted a string, this is और a class function, you likely forgot to export your component from the file.
एरर बेसिकली आपको खुद से बता देता है, गाइड कर देता है कि प्रॉब्लम क्या है। तो सिंपल प्रॉब्लम है। यहाँ पे मैंने जब आप लोगों को component क्रिएट करना बताया था और आपको मैंने ये बताया था कि जो मेन component होता है किसी भी फाइल में, उससे पहले हम यहाँ पे क्या ऐड करते हैं, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट हम ऐड करते हैं। और जैसे ही हम यहाँ पे एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट ऐड करेंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि वो लोडिंग पे है और हमारे सामने यहाँ पे एरर रिमूव होने के बाद आउटपुट अभी डिस्प्ले हो जाएगी। ये लें जी, हमारे पास यहाँ पे आउटपुट डिस्प्ले हो चुकी है और एरर रिमूव हो चुका है। हम मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पे। हमारे पास है जी fix the return statement, something is not right about this return statement, can you fix it. अब ये देखें, ये इंटरव्यू क्वेश्चन भी हैं और सेम इसी तरीके से आ, किसी भी जगह पे आपसे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये प्रॉब्लम आपको मिल सकते हैं, अदरवाइज़ इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ आप कह सकते हैं। बहरहाल जी, हमने रिटर्न स्टेटमेंट को यहाँ पे क्या करना है, फिक्स करना है। हमारे पास यहाँ पे आ, ये रिटर्न स्टेटमेंट है और ये हमारे पास इस तरीके से ये टैग यहाँ पे यूज़ हुआ है। मैंने आप लोगों को वीडियो में दो चीज़ें बताई थी कि अगर तो आप सिंगल लाइन में रिटर्न के बाद ही इसको राइट कर देते हैं इस तरीके से, अगर मैं यहाँ पे ले जाऊँ तो हमारे पास ये देखें आउटपुट यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी है। इसी तरीके से मैंने आपको वीडियो में एक सेकंड मेथड भी बताया था कि अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से पेरेंसिस को यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पे हम यानी कि सिंगल लाइन नहीं है, रिटर्न स्टेटमेंट में मल्टीपल लाइंस हैं, तो हम इस तरीके से इसको ब्रैकेट में या पेरेंसिस में यूज़ करते हैं और यहाँ से जो सेमी कॉलन है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। और ये दो तरीक़ों से आप यहाँ पे रिटर्न स्टेटमेंट का जो एरर है उसको फिक्स कर सकते हैं। नेक्स्ट है जी spot the mistake, something's wrong with how the profile component is declared and used. वो कह रहा है जी प्रोफाइल component को जिस तरीके से डिक्लेयर किया गया और जिस तरीके से यूज़ किया गया है, कुछ ना कुछ यहाँ पे गलती है। Can you spot the mistake? Try to remember how React distinguishes components from the regular HTML tags. Hint उसने हमें दे दिया है। हम आते हैं जी यहाँ पे, उसने कहा कि जब आप react में component को यूज़ करते हैं तो वो टैग से कुछ डिफरेंट होता है। तो एरर क्या है यहाँ पे, प्रोफाइल का जो पी है उसको यहाँ पे स्मॉल लिखा हुआ था, मैं यहाँ पे इसको कैपिटल कर देता हूँ। सेम इसी तरीके से यहाँ पे कैपिटल करते हैं, सेम इसी तरीके से यहाँ पे इसको कैपिटल करते हैं और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे जो आउटपुट है वो डिस्प्ले हो चुकी है और एरर हमारा यहाँ पे फिक्स हो चुका है।
उसके बाद लास्ट हमारे पास है जी योर ओन component, यानी कि हमने खुद से यहाँ पे component क्रिएट करना है। Write a component from scratch, you can give it any valid name and return any markup. If you are out of ideas you can write a congratulations component that shows this, don't forget to export it. वो कह रहे थे आप खुद से एक ज़रा component यहाँ पे राइट करके देखें कि आपको component राइट करना आता है या नहीं आता। तो हम यहाँ पे component राइट करते हैं। आ, उसके लिए हम यहाँ पे राइट करेंगे first of all export default, उसके बाद फंक्शन, और कोई भी component के नेम राइट कर लें, लाइक ऐप ही मैं राइट कर लेता हूँ। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे जी, रिटर्न करेंगे। और रिटर्न में अब आपकी मर्ज़ी है, मैं एक सिंगल लाइन में राइट कर लेता हूँ। हेडिंग हम यहाँ पे जी राइट कर लेते हैं इस तरीके से, और यहाँ पे कुछ भी मैसेज शो करवा देते हैं लाइक गुड जॉब। ठीक है जी, ये हमारे पास इस तरीके से component है और यहाँ पे अभी आपके सामने आउटपुट डिस्प्ले हो जाएगी। आ, उसने कहा था जी इस नेम से component बनाए, हमारी मर्ज़ी है, हमने यहाँ पे ऐप के नेम से component बना लिया है और यहाँ पे हमने इस तरीके से ये आउटपुट शो करवा दी है। तो इस तरीके से ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, बजाय नेक्स्ट टॉपिक की तरफ भागने के, जो हमने टॉपिक या component वाला पढ़ा है, रिवाइज़ किया है, ये आप कह सकते हैं कि हमारी प्रैक्टिस यहाँ पे हो जाएगी, हमें आइडिया हो जाएगा कि हमें कितना उस टॉपिक के बारे में नॉलेज है। दुआ में याद रखा करें और चैनल जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।
Audio Jungle.